टीकमगढ़। टीकमगढ़ में स्वतंत्रता दिवस पर स्कूलों में ध्वजारोपण कर शहीदों का स्मरण किया गया। इस मौके पर टीकमगढ़ पब्लिक हाई स्कूल में मुख्य अतिथि पूर्व टीआई खलील मोहम्मद ने ध्वजारोहण कर देश और नगरवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी।
ये हमारे देश की बहुत खूबसूरत सभ्यता है कि यहाँ पर हर समाज के लोग हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई भाई भाई बनकर रहते हैं और सब मिलजुल कर देश के विकास के लिए अपना जो प्रगति के लिए अपना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण काम होता है वो देश के लिए लगा देते हैं। यही हमारी देश की खूबसूरती है।
स्वतंत्रता दिवस अमर रहे। आज के हमारे स्वतंत्रता दिवस के कार्यक्रम में टीकमगढ़ पब्लिक हाई स्कूल में आयोजित होने वाले ध्वजारोहण, राष्ट्रगान और स्वतंत्रता दिवस के संक्षिप्त कोविड प्रोटोकॉल के नियमों को पालन करते हुए होने वाले कार्यक्रम में हमारे आज के चीफ गेस्ट हैं आदरणीय श्री खलील मोहम्मद जी, जो अभी हाल ही अपनी पुलिस प्रशासन में सेवाओं से सेवानिवृत्त हुए हैं और हम बड़ा ही गर्व महसूस कर रहे हैं उन्हें अपने यहाँ आमंत्रित कर और इस कार्यक्रम में हम चाहेंगे कि वो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान को याद करें और हमारी शाला के विकास के लिए दो शब्द कहें।
आज बड़ा ही गौरव का दिन है। आज हमारा देश स्वतंत्र हुआ था, आज़ाद हुआ था। ये पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस हम आज मना रहे हैं। इसमें हमारे बुज़ुर्गों का जो बलिदान रहा है, हमारे पूर्वजों ने जो बलिदान देश के खातिर दिया है, गुलामी से हम लोगों को आज़ाद करवाया था, था। हम लोग इतने खुशकिस्मत हैं कि स्वतंत्र भारत में पैदा हुए और इस देश को खुशहाल हालत में देख रहे हैं। और ये हम लोगों का जो पूर्वजों ने हम लोगों को सिखाया, बलिदान सिखाया है, उस बलिदान को निरंतर देश के विकास के लिए हम लोग समर्पित रहेंगे और समर्पित रहना चाहिए, जिससे हमारा देश हमेशा आगे बढ़ता रहे और यहाँ के जन और प्रत्येक व्यक्ति खुशहाल, खुशहाली महसूस करे और खुशहाल जीवन व्यतीत करे और हमारा देश यूँ ही प्रगति करता रहे।
देशवासियों के लिए और नगरवासियों के लिए कोई संदेश?
देशवासियों के लिए यही संदेश है कि जो हमारे बुजुर्गों ने जितना बलिदान दिया है, क्रांतिकारियों ने, शहीदों ने जो बलिदान दिया है, उस बलिदान को कभी भूलना नहीं चाहिए और देश के खातिर हमेशा हमेशा एक अपने अपनी खून की एक एक बूंद को लगाने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए, जिससे हमारा देश हमेशा विकास करता रहे और आने वाली पीढ़ी ये प्रेरणा लेती रहे। इस तरह के काम हम लोगों को आगे देश को बढ़ाने के लिए करते रहना चाहिए।
टीकमगढ़ से मोहम्मद इरफान खान की रिपोर्ट।